Hi friends, welcome back. आज हम बात करेंगे adani wilmar का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि आपको ये बताना कि अगर आप टेक्निकल के ऊपर अपनी एक्सपर्टाइज रखते हैं, फंडामेंटल बिजनेस को सही तरीके से समझते हैं, तो Stock Market में कितना आसान है किसी भी स्टॉक को उसके बॉटम में आइडेंटिफाई करना। अगर मैं आपको ये बोलता हूँ कि मैं एक बॉटम बायर हूँ, तो मैं सिर्फ टेक्निकल और फंडामेंटल का यूज करके ही बॉटम में बाई करता हूँ। जो लोग मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनको पता होगा कि मैं किस तरीके से क्वालिटी स्टॉक को नीचे खरीद के ऊपर सेल करता हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वही टेक्निक फिर से सिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे adani wilmar को मैंने एग्जाम्पल के रूप में लिया है। तो आप कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन अपने रिस्क पर लेंगे, आपका पर्पस यहाँ पे सिर्फ सीखना है। इस स्टॉक को मैंने निचले लेवल पे बाय किया है, जो मेरी पोजीशन है आप देख सकते हैं। फर्दर अब यहाँ पे मेरी स्ट्रेटजी क्या है, इन सारी चीज़ों को मैं बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आज adani wilmar में टेन परसेंट का सर्किट लगा, लेकिन क्या एक अच्छा ट्रेडर वेट करेगा क्या कि सर्किट लगे, कोई न्यूज़ आए तब मैं उसको बाय करूँ? बिल्कुल भी नहीं। एक professional ट्रेडर, एक professional ट्रेडर हमेशा चार्ट पैटर्न को फॉलो करेगा। जो लोग मेरे ज्वाइन बटन से जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि तीन वीक पहले मैंने यहाँ पे एक पोस्ट डाला था। देखो, हर समय वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता, तो मैं जो भी मुझे चार्ट समझ में आता है, जैसे मैं हर रोज़ ये देखना, ये है मेरा ट्रेडिंग व्यू, यहाँ पे मेरे पास मल्टीपल लिस्ट हैं, Nifty one thousand, Nifty small cap two fifty, four hundred, Nifty hundred, two hundred, five hundred. ये जितने भी सारे स्टॉक हैं मैं उनको एक एक करके देखता हूँ। जो भी चार्ट मुझे समझ में आता है मैं उनको कम्युनिटी में डाल देता हूँ, ताकि आप भी चार्ट पैटर्न पे अपनी एक्सपर्टाइज बढ़ा सके, चीज़ों को आप समझ सके। ये जो पाँच परसेंट का दायरा है ना, कि सिर्फ पाँच परसेंट लोग ही पैसे बनाते हैं, इसको बड़ा करना है, ये होता है मेरा पर्पस। ओके, अब हम आते हैं adani wilmar के चार्ट के ऊपर और यहाँ पे ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, और मैं किस तरीके से ये डिटरमाइन करता हूँ कि ये स्टॉक फर्दर नीचे नहीं जाएगा। सबसे पहले मैं बता दूं कि मैं चार्ट एनालिसिस के लिए डेली टाइम फ्रेम का यूज़ करता हूं। मैं कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करता। यहाँ पे एक वॉल्यूम है जिसका मैं थोड़ा बहुत यूज करता हूँ। अब देखना, ये जो स्टॉक है एक समय बड़े हाइप में होगा, तभी यहाँ पे इतनी बड़ी रैली है। उसके बाद से स्टॉक नीचे आया, तो यहाँ पे अगेन बायर्स आए, उन्होंने बाई करना शुरू किया, स्टॉक ऊपर गया, लेकिन फिर से सेलर एक्टिवेट हो गए। तो यहाँ पे आपको एक चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं डबल टॉप या एम पैटर्न। ये एक बियरिश पैटर्न है जो ये बताता है कि स्टॉक में अब बड़ी गिरावट होगी। तो जो लोग इस पैटर्न को समझते हैं डेफिनेटली वो यहाँ पे बाई नहीं करेंगे, लेकिन जिनको चार्ट पैटर्न की समझ नहीं है वो यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे। इस पैटर्न के बनने के बाद यहाँ पे एक बड़ी गिरावट हुई, लेकिन अब यही स्टॉक जब नीचे आया तो यहाँ पे कहानी दूसरी हो गई, क्योंकि जब अच्छी चीज़ें सस्ती हो जाती है, नीचे आ जाती है, तो वहाँ पे स्मार्ट बायर्स आ जाते हैं।
और स्मार्ट बायर्स का काम क्या है कि स्मार्ट बायर्स एक बड़े बियर ट्रेंड में आते हैं और वहाँ पे बुल रन का प्लांट डालते हैं, यानी वहाँ पे बुल रन का पौधारोपण होता है और वो क्या करते हैं, धीरे धीरे एक्युमुलेट करना शुरू करते हैं। और जैसे जैसे एक्युमुलेशन होता है और जैसे जैसे पौधा बड़ा होना शुरू होता है, यानी बुल रन ऊपर की तरफ बढ़ना शुरू करता है, प्राइस में तेज़ी आनी शुरू होती है, उन लोगों का पैसा बढ़ना शुरू होता है। और एक ऐसा समय आता है जब उनका जो पौधा था, यानी जिस बियर मार्केट में उन्होंने पैसे डाले थे, वो पैसा बड़ा हो जाता है, तो फिर वहाँ पे सेल करते हैं और उसी जगह पर फिर से आ जाते हैं बेवकूफ़ लोग और फिर वो बाई करते हैं और अगेन बियर ट्रेंड की शुरुआत होती है। यानी स्मार्ट मनी हमेशा नीचे बाई करती है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि स्मार्ट मनी नीचे बाई कर रही है? इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। थोड़ा सा चार्ट पैटर्न के ऊपर अगर आप मेहनत करना शुरू कर दोगे तो आसानी से सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब यहाँ ध्यान से देखना, ये जो स्टॉक है यहाँ से नीचे आना शुरू हुआ, ओके, तो हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि अब ये जो डाउन ट्रेंड चल रहा था वो फर्दर नीचे नहीं जाएगा? तो आपको पैटर्न को देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक राउंडिंग बॉटम बन रहा है और इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे बताया था कि Adani Wilmar making rounding bottom falling wedge in accumulation zone, यानी यहाँ पे adani wilmar जो है राउंडिंग बॉटम बना रहा है, फॉलिंग वेज जो है यहाँ पे एक्युमुलेशन जोन में है। सारी चीज़ें मैंने जो एनालिसिस की थी वो एक्सप्लेन किया था, मैंने इसके ऊपर वीडियो भी डाला था, तो आप जाकर देखना। तो राउंडिंग बॉटम कैसे बनता है इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। देखो राउंडिंग बॉटम क्या है, राउंडिंग बॉटम एक बुलिश चार्ट पैटर्न है। इसमें क्या होता है, इसमें तीन स्टेज होते हैं। पहला स्टेज क्या है, इसमें पहला स्टेज क्या है कि एक बड़े अप ट्रेंड के बाद स्टॉक को नीचे लाया जाएगा और उसके बाद से स्टॉक एक जगह पर जाकर फर्दर नीचे नहीं जाएगा। वो क्या जगह होगा, जहाँ पे फॉलिंग वेज कंफर्म करेगा। अब फॉलिंग वेज क्या है, मैंने काफ़ी बार डिस्कस किया है, तो आप उसको जाकर मेरे वीडियो में देखना। तो यहाँ पे जो पहला स्टेज था डाउन ट्रेंड, ये ओवर हो जाता है, यहाँ पे ये डाउन ट्रेंड ओवर जाता है। उसके बाद दूसरा ट्रेंड शुरू होता है, वो होता है एक्युमुलेशन। यहाँ पे एक इस स्टॉक को एक रेंज में रखकर एक्युमुलेट किया जाएगा। अब हमें कैसे पता चलेगा कि स्टॉक एक रेंज में है? तो देखो एक बड़े डाउन ट्रेंड के बाद ये था एक बड़ा डाउन ट्रेंड, उसके बाद यहाँ पे स्टॉक एक रेंज में रखा जाएगा। ओके, रेंज में आपको मार्क करना सिखा देता हूँ। आपको मैक्सिमम रेसिस्टेंस पॉइंट लेने हैं, मैंने यहाँ पे मैक्सिमम रेसिस्टेंस के जो पॉइंट हैं यहाँ पे ले लिया। उसके बाद आपको मैक्सिमम सपोर्ट के पॉइंट लेने हैं, तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम सपोर्ट के पॉइंट ले लेता हूँ। अब देखो आपको ये जो स्टॉक है एक परफेक्ट रेंज में आ गया। यहाँ से स्टॉक बार बार रेसिस्टेंस ले रहा है, support resistance support resistance support resistance. Okay, तो जब स्टॉक एक रेंज में रहता है, ये होता है राउंडिंग बॉटम का दूसरा स्टेज और ये फेज होता है एक्युमुलेशन फेज। यहाँ पे स्मार्ट मनी प्राइस को फ्लक्चुएट करती है ताकि जिनके पास पेशेंस नहीं है, देखो पेशेंस किसके पास नहीं होता है, पेशेंस उनके पास नहीं होता है जो नॉविस हैं, जो चार्ट पैटर्न को नहीं समझते हैं। अब देखो एक नया आदमी अगर यहाँ बाई करता है तीन सौ बाईस रुपये पे और तीन सौ चार सौ रुपये से स्टॉक वापस आ जाता है फिर से उसी प्राइस पे, तो उसको लगेगा अरे मुझे तो पैसे मिले ही नहीं, वापस से स्टॉक जाता है थ्री एटी पे, हो सकता है फिर से नीचे आ जाए। तो यहाँ पे जिनको ये समझ नहीं है कि यहाँ पे एक्युमुलेशन हो रहा है, वो लोग यहाँ से एग्जिट करते हैं और स्मार्ट मनी हर लेवल पे धीरे धीरे बाय करती है। जब एक बार एक्युमुलेशन पूरा हो जाता है तो तीसरा ट्रेंड शुरू होता है जिसको बोलते हैं अप ट्रेंड। और उसमें क्या होता है कि स्टॉक में बड़े बड़े कैंडल्स बनने शुरू होते हैं और स्टॉक वापस से वहीं जाता है जहां से इसको नीचे लाया गया है। और इस तरीके से ये पूरा होता है राउंडिंग बॉटम। राउंडिंग बॉटम में एक चीज़ मैं और कवर करूंगा कि जब एक्युमुलेशन पूरा हो जाता है, यानी 50 टू 60 परसेंट की जर्नी कंप्लीट हो जाती है। 50 टू 60 परसेंट का मतलब ये है कि अगर मैं इस पूरे लाइन को एक इमेजिनरी लाइन मानूं तो यहाँ पे अगर 50 परसेंट क्या होगा, अगर यहाँ ये होगा 50, तो यहाँ से अगर ये जर्नी कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद बनते हैं बड़े बड़े कैंडल। क्यों बनते हैं? क्योंकि ऑपरेटर ने बहुत समय से पेशेंस रखा होता है। अब भाई उसको भी पैसे बनाने हैं। अगर आप देखोगे तो इस स्टॉक को कब से बाईस से बाईस से यहाँ से गिराया, स्टॉक को गिराया जा रहा है, नीचे लाया गया और फिर से ऊपर ले जाया जाएगा। तो यहाँ पे एक लंबा टाइम हो चुका है, इसीलिए एक्युमुलेशन के बाद बड़े-बड़े कैंडल्स बनेंगे और स्टॉक वापस वही जाएगा। अगर स्टॉक वापस से वहीं पे जाता है तो करंट मार्केट प्राइस से कितना ऊपर है, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा। ये सिर्फ राउंडिंग बॉटम का टारगेट है। अगर एक बार ये पूरा टारगेट कंप्लीट हो जाएगा तो अगेन इसका एक अलग टारगेट निकल के आएगा, हम उसकी बात बाद में करेंगे। यही सोचकर मैंने यहाँ पे बाई किया है और मैं अपने टारगेट के लिए होल्ड करूँगा। लेकिन आप कोई भी डिसीजन अपने रिस्क पे लेंगे यहाँ पे, तो आपको टेक्निकल पे अपनी पकड़ को मजबूत करना सीखना है। तो इस तरीके से मार्केट में पैसे बनाए जाते हैं। अगर आप चार्ट पैटर्न के ऊपर अपनी पकड़ रखोगे तो यहाँ पे पैसे बनाना कोई बड़ा काम नहीं है। काफ़ी आसानी से आप मार्केट में पैसे बना सकते हो। ये है मेरा प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट जो कब से है, ये है एक जनवरी से। देखो ये है एक जनवरी से लेकर आज तक का 21। ये यहाँ पे जो रियलाइज अनरियलाइज जो दिख रहा है ना, ये भी आगे चलकर प्रॉफिट में चेंज होगा, क्योंकि मैं हमेशा बॉटम में खरीदता हूँ। और ये है एक जनवरी से मेरा रियलाइज प्रॉफिट एंड लॉस। इस प्रॉफिट एंड लॉस को दिखाकर आपको इम्प्रेस करना मेरा पर्पस नहीं है। मेरा पर्पस ये है कि मेरी जो टेक्निक है, जैसे मैं काम करता हूँ, क्वालिटी स्टॉक को अच्छे प्राइस पे खरीदना, नीचे खरीदना, फ्यूचर एंड ऑप्शन नहीं करना, इंट्राडे नहीं करना और आराम से पैसे बनाना और भी इक्विटी में, ये मेरा पर्पस है आपको सिखाना। अगर भी इस तरीके से मार्केट में काम किया जाए पैसे क्यों नहीं बनेंगे? अनफॉर्चुनेटली लोगों को क्विक मनी चाहिए, लोगों को दलदल में फंसना है, लोगों को फ्यूचर एंड ऑप्शन करना है, लोगों को अच्छे स्टॉक में काम नहीं करना है। इन सारी चीज़ों को आपको सीखना पड़ेगा। Thank you so much, keep learning, keep supporting.